अगेन वेलकम करता हूँ एक नई वीडियो के साथ जीयो फाइनान्स को लेकर बड़ी खबर आई है और बड़ी खबर ये है कि आज इसके अंदर ब्लॉक ट्रेड हुआ है 124 करोड के करीब करीब 355 रुपे 80 पैसे का इसी के साथ 149 करोड के करीब भी ट्रेड हुआ ये भी सेम प्राइस के इर्दगिर देखने को मिला क्वांटिटी की बात करो तो 1,38,332 क्वांटिटी इसमें ट्रेड हुई है और दूसरी 3,5,3,5 क्वांटिटी के करीब आप देख सकते हो यहाँ पर इसके अंदर ट्रेड हुई है और ये आज का ट्रेड है 26,2024 अब अभी या इसकी बदोलत हम कैसे पैसा बनाएंगे आईए डिटेल में से समझते हैं आपका पैसवागत करता हूँ चैनल के ओपर पहली बार विजट किया है तो यार सबस्क्राइब ज़रूर कर लेना और मैं आप लोगों को जो भी चीज़े बताऊंगा आपको नोट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लाइव डेटा आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेकनिकल एनलेसिस हो या फाइनांशनल हो सारी चीज़ों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्री अफ कॉस्ट तो सबसे पहले भेई हम फंडामेंटल के उपर चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर अगर हम जियो फाइनांस में पैसा लगाते हैं अच्छी है या बुरी है तो यहाँ पर ध्यान रखो पर मोटर ने थोड़ा सा माल जो है वो खरीदा है यह बात ध्यान रखना यह एक पॉजिटिव चीज़ है यहाँ पर देखने को मिला है तो ध्यान रखना थोड़ा सा इसमें डाउन फाल आप लोगों को देखने को मिल सकते है थोड़ा सा मैंने जादा नहीं का कि crash हो जाएगा यह होगा हो सकता है थोड़ी profit booking और देखने को मिल जाए इस बात का ध्यान रखेगा बाकी overall इस company का data अच्छा है अगर आपने पैसा लगाया है इसमें तो आपको आने वाले समय में पैसा मिल जाएगा जानी कि ढूबने के chances नहीं है क्योंकि आप एक बड़े जहाज के साथ पैसा लगा रहे हो आप अकेले नहीं हो कि बस पर मोटर ने पैसा लगाया और आपने लगा दिया बड़ी बड़ी फर्में FISD इस mutual fund research करके आते हैं आपका पैसा उनके साथ लगा है तो यह विश्वास आपके अंदर होना को मिला cash flow की बात करें तो वो भी हमें अच्छा कासा देखने को मिल रहा था बट इस साल ध्यान रखना 2024 में negative देखने को मिला है जाने कि company ने profit तो किया बट वो profit हाथ में नहीं आया तो यह बात का थोड़ा सा ध्यान जरूर रखिएगा यह आने वाले समय में क्या यह प्लस करोड का net profit की बात करोगे तो 1176 करोड का आपको revenue भी net profit भी देखने को मिल रहा है अच्छा बात करते है company के करजेगी तो वह यह company के ओपर करजा बिल्कुल भी नहीं है यह बहुत अच्छी बात है तो अभी तक हमने क्या देखा हमने देखा company काम कर रही है turnover कर रही है profit generate कर र पोड़ास आप लोग जरूर ध्यान रखेगा तो याद रखना यह manipulation भी हो सकती है अच्छा इसके बाद चलते हैं सीधा सीधा हम balance sheet के उपर बही आप balance sheet के अंदर reserve and surplus बहुत अच्छा है sorry एक लाग 32,794 करोड का अच्छा खासा reserve है long term boring कुछ भी नहीं है मैंने आपको पहले इसके अलावा company के पास अगर आप investment देखो तो एक लाग 33,292 करोड की investment भी की है इसके अलावा 10,959 करोड का cash and equivalent भी है तो अगर आप यह company का balance sheet देखो तो आप यह कह सकते हो company को cash rich बताया गया है अच्छा खासा cash company के पास है जाने की company अच्छा खासा survive कर सकती है आने वाले सम है company cash rich है बट कहीं ने एक loss जो cash cash flow था उसमें हमें negativity देखने को मिली है तो अगले quarter में आप लोग थोड़ा सा इसके उपर ध्यान जरूर रखिएगा कि cash flow थोड़ा सा positive जो है वो आने की कोशिश करें तो cash flow में आईएगा तो यहां पर आप लोग जरूर थोड़ा सा ध्यान यह थोड़ा सा plus में आए तो अच्छी बात है अच्छा भया इसके बाद आते हैं सीधा technical के ओपर दोस्तो एस पर technical मैं आपको बता दू कि यह जो drawing बगएरा मैंने की है यह सारी चीज़े आपको trading view पर मिल जाएगी description में आपको link दिया गया है ठीक है इस page का आप जैसे इस page पर आओगे click here करना तो आपको यह live chart यह जो मैंने drawing किये यह दिख जाएगी आप इसमें देखते रहो और अभी मैं समझा देता हूँ कि इसमें करना क्या है ठीक है तो चलो ध्यान से समझ लो समझा है क्या dot in को भी mark कर लेना अपने पास इसी website पर आपने आना है अगर आपक momentum देखने को मिलेगा 378, 390 अगर इसके उपर निकलता है तो हम क्या करेंगे हम क्या stop loss लेंगे हम 355 का stop loss लेंगे जिसके अंदर आज block trade हुआ है 368 के पहले हम लोग buying नहीं करेंगे क्योंकि हो सकता है यह selling की गई हो और आने वाले समय में हमें fall भी देखने को मिले क्योंकि ज पहला target 10 point का ही रहेगा दूसरा 390 का और ध्यान रखना अगर इसके उपर यह stock निकला तो फिर आने वाले समय में अगर आप 2025 तक लेके चलो तो भीया हो सकता है यह stock आपको कम से कम भी 700, 80, 800 तक भी जाता हुआ दिख सकता है क्योंकि यह एक strand को जो तोड चुका है यह वाप आपको सिर्फ एक ही चीज करनी है कि अगर आपको trade लेना भी है तो hourly basis में आपको बता दू देखो यहां पे भी मैंने यह channel pattern ड्रॉ किया है जब तक इसके अंदर breakout नहीं आता आपको trade नहीं रहेना अगर breakout आभी गया तो आपका stopless क्या रहेगा 355 इससे बड़ा stopless लेना ही न लिंक है जैसे breakout आए तो आप trade लेग सकते हो थोड़ा सा technical सीखना चाहते हो तो वीडियो की description में हमारे दूसरे चैनल का link है वहाँ पर जाके आप सीख सकते हो वीडियो अच्छा लगा like जरूर करना share जरूर करना देखें नीचे की तरफ कुछ levels मैंने बनाए है 307 average का level है 340 पर आप average कर सकते हो उसके नीचे average करनी है तो 239 की तो यह कुछ levels भी है जो आपको mark करके रखने है अगर कोई नीचे बाइंग करना चाहता है average करना चाहता है तो उसके लिए level होगा 340 307 यह level mark कर लीजेगा बाकी दोस्तों जिस तरह से यह नीचे की तरफ जा रहा है हो सकता आपको आने वाले समय में 340 तक जाता हुआ दिखे और वहां से आपको दुबारा 362 पे जाता हुआ भी दिख सकता है I believe that 340 तक जाना चाहिए अभी के लिए इसमें कोई uptrend तो है नहीं लेकिन long term में यह uptrend में है तो कभी भी breakout उपर की side आ सकता है यह बात का ध्यान किये ट्रेड लेने से पहले एक बार financial advisor से जरूर पूचिए क्योंकि रिस्क आप सबका है मिलता हुआ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना खेंग करें